महु की अध्योगिक नगरी पितंपूर में राम रतन कॉलोनी में भाजपा युवा नेता कमल पतेल द्वारा भव शनी मंदिर का निर्माण किया गया है महु की अध्योगिक नगरी पितंपूर में राम रतन कॉलोनी में भाजपा युवा नेता कमल पतेल द्वारा भव शनी मंदिर का निर्माण किया गया है जिसकी प्रान पतिष्ठाय मंगलवार को छतर छाया रामेश्वर मंदिर से 101 कलश लेकर महिलाओं की शोभा यात्रा निकाली गई जहां पूरा नगर धर्म में हो गया इस दोरान कलश यात्रा का जगा जगा फूलों से स्वागत किया गया कलश यात्रा मुखे मार्ग से होते हुए पतेल कॉम्पलेक्स नव निर्मित मंदिर तक निकाली गई वही पर शनी मंदिर के अंदर चार फिट की शनी देव की प्रतिमा विराजित कर नवगर मंदिर शिव परिवार और हनुमान जी की प्रतिमा विराजित की जाएगी कमल पतेल ने चर्चाएं बताया कि उनका एक सपना था कि ओध्योगिक नगरी में एक ऐसा मंदिर हो जिसमें बबाश शनी देव महाराज वभगवान शिव परिवार और नवगरह की मूर्ति विराजमान हो तो वही पर आपको बता देगी 21 फरवरी को मंदिर का प्रान प्र मंदिर तक यह यात्रा जाएगी मेरे पिता जी श्री इस्वर जी पटेल का सपना था कि पिधंपूर में एक भव्य सनी नवगरह मंदिर बने जो कि आज यह सपना पूर्ण हो रहा है यहाँ पर शिव पारवती परिवार हनुमान जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्टा हो और पितेम पुर्ण के आज तक क्यों है यहां कि यहां के जनता मज़दुरों को भूत परिशानी होती थी यहां कि यहां से दर्सनकरने इंदोर लो महूं और बाए घ्राम जाते थे संसरी श्री नोगर की दर्शन करने के लिए अब जो कि यहीं पिथमपूर में यहाँ पर दर्शन सनी महराज के नोगर और श्यूपार्वती परव्टी पर रवड़ करें यहीं पर हो जाएंगा अभी तक पूरे पिथमपूर में धार जीले में भी काले की रिपोट